कि रामने दन्वा तोड़ा वो जान की तेरे लिये कि रामने दन्वा तोड़ा जान की तेरे लिये कि रामने दन्वा तोड़ा वो जान की तेरे लिये कि रामने दन्वा तोड़ा वो जान की तेरे लिये कि रामने दन्वा तोड़ा वो जान की तेरे लिये सामने दगरा तोरा जानी की जेरे लिये, जेरे लिये जनक पुर से में आए ओनी अज़ो त्या नगर से आए जनक पुर में लेरा ए अज़ो त्या नगर से आए जनक पुर में लेरा ए तनस को तोरे गिराया जानी की जेरे लिये अज़ो तोरे गिराया जानी की जेरे लिये इस तरह से लड़किया गारे परिछे जेरे लोग तो सारे देवी देवता कहने के तुमारा कल्यान त्रेटा इद में होगा जब भगवान राम बन के आएंगे उनी के हाथों से अब बैई स्री राम ने धनुस को प्रणाम किया मन ही मन में अपने गुरू को प्रणाम किया और धनुस को एक अंगुली पे उठाया कुछ देर तक नचाते रहे नचाते रहे पता नहीं कब जुका धनुस आवाजे का यी कानों में वो अबास सुनकर क्रोध ने धान वीर पर असराम जी चले आ रहे अपने आसरम से और इधर जब धनुस चूट को एक बोली जी जी अब कैसी खड़ी है मूँ लटकाए चला अब जैमालों डाल चल गया जैमाला डाल दे अब सीता मैया राम के पास पहुंची पर इच्छी जी उचक उचक के रह जातीं जैमाला नाई डाल पाती हैं क्यों राम की उम्र चौदा साल छे महीना नो दिन की सीता की उम्र पांच साल पांच महीना साथ दिन की सीता मैया राम के कमरे से हुए रही है चोटी सी है लड़किया कह रही राम तुम देखना है रही हो मिरी बिटिया के तरफ क्यों कि जोकी जाईयो लला रगुबीरा और जल पिटिया मेरी छोटी है जोकी जाईयो थोड़ा जोक जाओ क्यों क्यों कि मेरी बिटिया बहुत छोटी है परिची जी सीता अगर जै माला डालनी चाहती तो वो डाल देती लेकिन सीता सोच रही है अगर हाथ ऐसे उठाएंगे तो हमारे गुरु जी बैठे है अट्टा बक्र जनक के गुरु अट्टा बक्र थे दो आठ जगे से टेड़े थे सोच रहीं अगर मैने हाथ उठाई के जै माला डाली तो लच्छमी निद मेरा